आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
यह है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सोनल। तो आइए देखते हैं आज कुछ खास खबर। लव जिहाद पर पंडित प्रदीप मिश्रा ने कहा, लड़कियों के पास अपनी सुरक्षा के लिए होना चाहिए कटार। शहर के करोंद में कथावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा के द्वारा पिछले पांच दिनों से शिव महापुराण कथा वाचन किया जा रहा है। बुधवार को कथा को विराम देने के दौरान पंडित मिश्रा लड़कियों को सेल्फ डिफेंस सीखने के बात कही। साथ ही उन्होंने देश में बढ़ते लव जिहाद के मामले को रोकने के लिए बेटियों को परिवार से ही संस्कार दिए जाने की बात कहते हुआ कहा कि लड़कियों के पास कटार भी होना चाहिए जिससे कि वह अपनी सुरक्षा कर सके। बुधवार को कथा के समापन के बाद मीडिया से बात करते हुए पंडित प्रदीप मिश्रा ने कई विषयों पर बात की, जिसमें उन्होंने कहा, सरकार होने वाले क्राइम को नहीं रोक सकती, इसे घर का संस्कार ही रोकेगा। सरकार निगाह रख सकती है, केस लड़ सकती है, दबाव बना सकती है। आने वाले दिनों में लव जिहाद तभी रुकेंगे जब माता-पिता बच्चों को संस्कार देंगे। साथ ही पंडित मिश्रा ने कृष्ण जन्मभूमि को हिंदुओं का तीर्थ बताया और हिंदू साधु संतों पर अंधविश्वास के लगाए गए आरोपों पर पंडित प्रदीप मिश्रा ने कहा, हमारे धर्म के लोग ही हमारे साधु संतों पर अंधविश्वास का आरोप लगाते हैं। इसी वजह से दूसरे धर्मों के लोगों की आज इतनी हिम्मत हो गई है कि वह इस बात का फायदा उठाकर आरोपों को आगे बढ़ाते हैं। उन्होंने भोपाल के हमीदिया अस्पताल के नाम बदलने पर सहमति जताई। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। देश भर में लागू होगी समान नागरिक संहिता, विधि आयोग ने जनता से मांगी सलाह, ऐसे दे अपनी राय। समान नागरिक संहिता को लेकर विधि आयोग ने एक बार फिर से देशवासियों से राय मांगी है। इसको लेकर देश के प्रबुद्ध लोगों और तमाम धर्मों के मान्यता प्राप्त प्रमुख धार्मिक संगठनों से राय देने को कहा गया है। विधि आयोग ने बुधवार यानी 14 जून को कहा कि 22वें विधि आयोग ने यूसीसी के संबंध में मान्यता प्राप्त धार्मिक संगठनों के विचारों को जानने के लिए फिर से फैसला लिया है। आयोग ने कहा कि जिन लोगों को इसमें दिलचस्पी है और अपनी राय देना चाहते हैं वे राय दे सकते हैं। विधि आयोग ने कहा कि जो लोग इस मामले पर अपनी राय रखना चाहते हैं वे नोटिस जारी करने की तारीख के 30 दिनों के अंदर इससे संबंधित लिंक पर करके अपनी राय भेज सकते हैं। इसके साथ ही भारत सरकार के विधि आयोग को ईमेल के जरिए भी राय भेज सकते हैं। कानूनी पैनल के आगे कहा कि शुरुआत में भारत के इक्कीसवें विधि आयोग ने यूसीसी पर विषय की जांच की थी और 7 अक्टूबर 2016 को एक प्रभावली दी थी। इसके साथ ही 19 मार्च 2018 एवं 27 मार्च 2018 और 10 अप्रैल 2018 की सार्वजनिक अपील नोटिस देकर सभी हितधारकों को अपने विचार रखने का आग्रह किया था। बता दें कि समान नागरिक संहिता एक ऐसा कानून है जो देश के हर जाति धर्म के लोगों पर समान रूप लागू होता है, यानी 140 करोड़ देशवासियों के लिए एक ही कानून होगा। अंग्रेजों ने आपराधिक और राजस्व से संबंधित कानूनों को भारतीय दंड संहिता आईपीसी की धारा 1860, भारतीय साक्ष्य अधिनियम आईईए अठारह भारतीय अनुबंध अधिनियम आईसीए अठारह विशिष्ट राहत अधिनियम अठारह आदि के जरिए सारे समुदाय पर लागू किया। मगर शादी विवाह, तलाक, उत्तराधिकार, संपत्ति गोद लेने आदि से संबंधित मुद्दों को धार्मिक समूह के लिए उनकी मान्यताओं के आधार पर छोड़ दिया। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। सीएम नीतीश का बड़ा बयान, बोले तय समय से पहले हो सकता है लोकसभा चुनाव। अगले वर्ष होने वाले लोकसभा चुनाव के मद्देनजर सभी सियासी पार्टियां जोर शोर से तैयारियों में जुटी है। एक और भाजपा सत्ता में हैट्रिक करने का दावा कर रही है, तो वहीं विपक्षी दल एक बार फिर महागठबंधन की कवायद में जुटे हैं। 23 जून को इसको लेकर पटना में विपक्षी दलों की बैठक बुलाई गई है। इस सबके बीच बिहार के सीएम नीतीश कुमार का बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने निर्धारित वक्त से पहले लोकसभा चुनाव होने की संभावना व्यक्त की है। ग्रामीण कार्य विभाग की योजनाओं के शिलान्यास एवं उद्घाटन समारोह में बोलते हुए नीतीश कुमार ने अफसरों को सभी योजनाओं का काम जल्द से जल्द पूरा करने के निर्देश दिए। इसके चलते उन्होंने कहा कि पता नहीं कब लोकसभा चुनाव हो जाए, जरूरी नहीं कि चुनाव अगले वर्ष हो, हो सकता है इसी वर्ष के अंत में चुनाव हो जाए। अफसरों को परियोजनाओं को शीघ्र से शीघ्र पूरा करने के निर्देश देते हुए उन्होंने कहा कि हम शुरू से कहते आए हैं कि जल्दी कीजिए, जितना जल्दी करवा दीजिएगा उतना अच्छा है। ऐसे ही दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराएंगे, तब तक बने रहिए MNS NEWS के साथ। नमस्कार।
ये है MNS NEWS नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.